अस्सलाम व्यूअर्स, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम KABLI PULAO बनाएंगे, उसकी recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये बड़ा सा पतीला मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया था और ये एक कटोरी मैंने बिल्कुल भर के ऑयल इसमें ऐड कर दिया है। बड़ी बड़ी वाली प्याली हमने ली हुई है और ऑयल इसमें ऐड कर दिया। साथ में हम साबुत गरम मसाला ये भी हमने डाल दिया, लौंग, बड़ी वाली इलायची, फूल धनिया और काली मिर्च ये हमने साथ ही डाल दिया है इसमें। और थोड़ा सा इसे दो तीन मिनट तक फ्राई करते हैं। इसके इसके साथ हम प्याज भी शामिल कर देते हैं। प्याज आप देखें, ये दो बड़ी वाली प्याज और एक ग्रीन वाली प्याज ये भी मैंने ली हुई है। KABLI PULAO में ग्रीन वाली प्याज का टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है, तो मैंने ग्रीन वाली प्याज भी इसमें ऐड कर दी है। थोड़ा सा हम इसे लाइट ब्राउन कलर नहीं देना, बिल्कुल लाइट पिंकिश कलर देना है। ये देखें, बस इतना ही हमें कलर देना है, लाइट पिंकिश कलर। KABLI PULAO बना रहे हैं तो उसके साथ ये कलर बहुत ही अच्छा लगता है KABLI PULAO में। और इसके साथ मैंने ये अदरक लहसुन बिल्कुल क्रश करके इसका पेस्ट बन, बना लिया था। वन टीस्पून लहसुन और वन टीस्पून अदरक दोनों को मैंने एक साथ ही कूट लिया था। ये इनका पेस्ट नहीं बनाया, कूट लिया था मैंने। बस ऐसा ही हमें दोनों को कलर चाहिए था। अब इसमें साथ में हम chicken भी हम डाल देते हैं। ये बड़े वाले पीसेस आप देख रहे हैं chicken के। KABLI PULAO में chicken के बड़े वाले पीसेस लीजिएगा। ये हमने डाल दिया है इसमें। अब इन्हें थोड़ा सा पकाएंगे, कवर कर देते हैं ताकि हमारी chicken अच्छे से पक जाए। अब चेक करते हैं, पंद्रह मिनट हमारे हो चुके थे। ये देखें chicken हमारी बिल्कुल ही गल चुकी है। और व्यूअर्स मैं बीच में चेक करती जा रही थी और साथ में मैंने एक कप प्याली मैंने दही की और सात आठ हरी मिर्चें इनका पेस्ट बना के ये भी मैंने ऐड कर दिया था। इसके साथ ये दूध, घी, टू टीस्पून जितना घी लिया है और एक कप दूध और ज़ीरा, साथ में मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। और ये chicken पाउडर ये भी मैंने डाल दिया वन टीस्पून। नमक मैंने पहले भी ऑलरेडी ऐड किया हुआ था chicken में। और ये वन टीस्पून ज़ीरा ये भी मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा ज़ीरा मैंने दूध में डाला है, थोड़ा अलग से। बस यही मसाले KABLI PULAO में जाते हैं। अगर आप खोपरा डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। KABLI PULAO या Afghani pulao एक ही कहा जाता है, तो मीठा और नमकीन दोनों एक साथ ही होते हैं। Chicken हमने पकने के लिए एक साइड पे रख दी है और एक पैन में हमने टू टीस्पून जितना ऑयल ऐड कर दिया है। और इसमें हमने किशमिश और ये काजू थोड़ा सा इन्हें लाइट कलर देंगे, लाइट ब्राउन कलर करेंगे ताकि हमारा जो किशमिश है वो अच्छे से फूल जाए।
बस दो तीन मिनट तक इन्हें फ्राई करते हैं। ये देखें, हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इसी पैन में हम दोबारा से टू टीस्पून जितना ऑयल ऐड करेंगे और ये जो गाजरें हमने रखी हुई हैं कट करके ये गाजरें हम पका लेंगे। बस इन्हें हल्का सा नरम करेंगे गाजरों को। थोड़ा सा ही हमें फ्राई करना है इन्हें। चिकन हमारी पक रही है और ये भी हमने साथ में कर लिया है। ये कलर देखें गाजरों का कितना प्यारा आया है। इसे भी हम पका के निकाल लेंगे अलग अलग करके। अगर आप एक साथ पकाना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैंने अलग अलग करी हैं ताकि इनका दोनों का टेस्ट अलग से आ जाए अच्छा और अच्छा आएगा। तभी मैंने इन दोनों को अलग अलग कर लिया था। अब आप चिकन पे देखते हैं, चिकन हमारी पक चुकी है या नहीं। ये गाजरें देखें। और व्यूअर्स, मैंने गाजरों में ये चीनी भी डाली है। ये टू टीस्पून जितनी मैंने चीनी ऐड कर दी है, ये मैंने आपको दिखाया नहीं था, ये देखें। ये भी मैंने आपको अभी दिखा दिया है ताकि हमने आपको पता चले कि गाजर में चीनी भी डलती है। अब चिकन भी हमारा अच्छे से पक चुका है। एक ग्लास जितना हमने पानी ऐड कर दिया है इसमें। अब साथ में हम चावल भी डाल देंगे। चावल हमने आधा घंटा डुबो के रखे हुए थे। बड़े वाले मैंने चावल लिए हुए थे। ये देखें, राइस आप देख रहे हैं। अब हम इसे दस मिनट तक कवर करके ऐसे रख देंगे ताकि हमारे चावल अच्छे से पक जाए। और ये जो गाजरें और किशमिश और काजू जो हमने फ्राई करके रखी हुई है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। अभी नहीं डालेंगे, बीच में हम डाल देंगे। जब दम पे हम चावल रखेंगे तो हम डाल देंगे इसमें। कवर कर देते हैं दस मिनट तक। अब चेक करते हैं हमारा KABLI PULAO. ये देखें, माशाल्लाह ऑलरेडी ही तैयार हो चुका था। मैंने आपको बताया था ये हम गाजरें, किशमिश और जो काजू हमने फ्राई किए हैं वो भी हम ऐड कर देंगे। अब हम सर्व कर देते हैं। कलर देखें माशाल्लाह कितना प्यारा आया है KABLI PULAO का। और चावल भी हमारे अलग अलग हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी राइस की recipe पसंद आई होगी। पसंद आए तो मुझे बताइएगा।
KABLI PULAO असल में बीफ में भी बनता है, chicken में अगर आप बनाना चाहें तो chicken में भी बनता है, लेकिन जिन्हें chicken पसंद हो या बीफ पसंद हो वो अलग-अलग बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप बीफ में बनाएं, आप chicken में भी बना सकते हैं। ये देखिए हमारे chicken में बीफ पुलाव कैसा, बीफ पुलाव नहीं सॉरी, KABLI PULAO कितना प्यारा बना है। और बीफ में भी ये बनाते हैं हम, मैं आपको बीफ में भी बना के दिखाऊंगी। ये देखें माशाल्लाह कलर कितना प्यारा आया है, खाने में तो उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है। उम्मीद है कि आपको ये मेरी राइस की recipe पसंद आई होगी। पसंद आए तो मुझे कमेंट करके आप बताइएगा। आपको हर नए नए तरीके की recipe, राइस की, हर चीज़ की recipe मैं आपके साथ शेयर करूँगी। KABLI PULAO, Afghani pulao एक ही कहा जाता है, इंग्रेडिएंट्स एक ही डलते हैं, तो हाँ आप अफ़गानी कह सकते हैं या काबुली, आपकी मर्ज़ी है। अल्लाह हाफ़िज़।